हलो नमस्कार दोस्तों आप सोभी कस्वाइब थे लगभी आटो कार में दोस्तों आज मैं आप लोगों से बात करने वाला हूँ एक ऐसी सब कॉम्पेक्ट माइक्रो एसवी कार के बारे में जो कि अपने 1.2 लिटर पैटोल इंजिन के साथ में C&G का भी option आप लोगों को प्रोवाइड करके देती है एक premium सा आप लोगों को base model के अंदर ही interior भी प्रोवाइड करके देती हो और board लोग वाला exterior प्रोवाइड करके देती है वो भी कम price ने के अंदर तो जिहां दोस्तों इनी सब बातों को ध्यान रखते हुए आज मैं आप लोगों के लिए लेकिया हूँ टाटा के तरफ से आनिवली टाटा पंच और यह जो आप लोगों देख रहे हैं वो base model है जो की आता है pure C&G के नाम से जिसका एक्शोरूम प्राइज लखनाव का वो है 7 लाग 22,900 रुपे के अप्रोग्स में यहां पर आपको एक अच्छी वीजिबिल्टी वाला पूरा विंचल्ड एरिया देखने को मिल दाएगा जिसके अंदर से डाइवर को डाइवर पूरा बाहर का व्यू देख सकता है कोई दिक्कत नहीं होगी यहां पर CNG की बैजिंग है वेरिंट भी आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है प्योर 1.2 CNG के साथ यहां पर आपको डूल वाइपर विद वाश्रस का प्लेजमेंट देखने को मिल दाएगा यहां पर बोनेट एरिया आप देख सकते हैं कुछ इस प्रकार से यूज किया गया जिसके उपर कट्स डिजाइन से यूज किया गया बोर्ड लुक वाला ऐसा कुछ आपको नीचे का प्रोफाइर एरिया देखने को मिल दाएगा सेंटर में देखेंगे टाटा का लोगो है प्यानो ब्लाइफ फिनिशिंग में ग्रिल ओफर की गई यहां पर टैवर पैटर्न यूज किया गया है और इसी के पिछे हॉन भी देखने को मिल दाएगा यहां पर आपको उपर साइड में एंडे कर्दर देखने को मिलते हैं जो कि घलोजन बेस यूज किया गया है यहां पर आपको हेलेजन बेस हेडलाइट देखने को मिल दाएगे इसकी विजिविल्टी नैट के ताम पर बहुत यह अच्छी रहती है साइड में आपको यह र पर एरिया देखने को मिल दाएगा यहां पर आपको टुइंग का ओफशन देखने को मिल दाएगा और यह पूरा फाइवर बोडी के साथ में आता है टायरो डिजाइन आप देख रहे हैं इसी के पीछे रिटेटर ग्रिल लगी हुई है तो ऐसा कुछ आपको पूरा फ्रंट C&G में तो यहां पर आपको 73.5 PS की देखने को मिल जाएगी मैलेज यहां पर आपको C&G में देखने को मिल जाएगा 26-30 kmpl का और पैट्रोल में आपको 18-20 के अंदर का मैलेज देखने को मिल जाएगा तो इंजन दोस्तो बहुत ही जबरदस्त है रिफाइनरी है यहां पर आ तो साइड से कुछ ऐसे looks आपको देखने को मिल जाएगे यहां पर और देखेंगे आप इस कार के cladding एंड इस कार के 360 वी मैं आपको पूरी cladding देखने को मिल जाएगे जो कि फईर बोड़ी की यूज की गई है मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर आप देखेंगे 20R 15-inch के steel wheels आपको देखने को मिलेंगे, Tata के branding मिल दाएगी, front में disc and rear में drum brake देखने को मिल दाएगी, doors पर भी आपको colliding देखने को मिल दाएगी, जो कि fire body की यूज़ की जिसे doors protect रहते हैं, यहाँ पर आपको ORVM manual adjustment वाले देखने को मिलते हैं, matte black mishing के साथ में आते हैं fire body की यूज़ किये गया है, LED 10 indicator का placement है, A blur पुरा body color यूज़ किया गया है, roof में आपको दिखा देखने को मिल दाएगी, B blur भी पुरा matte black mishing में है, body color, door handles यहाँ पर देखने को नहीं मिलेंगे, वही fire body की यूज़ किये गया है, manual key का placement यूज़ को open कर सकते हैं, back side में अंडर बले एक body color, door handles यूज़ को देखने को मिल जाएगे, तो ऐसा है पूरा side का profile, प्रेजर साब को देखने को मिल जाएगे, design cuts देखने को मिलती है, हलकी हलकी सी, अगर बात कर लेते हैं, इस कार के side से length के बारे में, तो इस कार में जो आपको को length देखने को मिलती है, वो है 3827 mm की, जो wheel base है, वो आपको 2400 पैटलिस mm का देखने को मिल जाएगा, और जो यहाँ पर ground trainers दोस्तों यूज़ किया गया है, वो मैं आपको दिखा दू, 186 mm का यूज़ किया गया, जिसके आप comfortably इस कार को कहीं भी राइट करेंगे, कोई दिक्कत नहीं होगी, तो ऐसा है पूरा set का profile, rear profile की तरफ चलते हैं, तो यह आप पूरा rear का profile, कुछ boxy design के साथ में आता है, लोगो को भी कहिया तक पसंद आता है, यहाँ पर आप देखेंगे, high mountain stop lamp है, body color is quality उसकिया गया है, defogger का placement नहीं है, और vocal local के speaker, CNG की badging, यहाँ पर टाटा का logo है, punch की badging मिल जाएगी, और ICNG की badging मिल जाती है, यहाँ पर आपको टायरो design के साथ में, halotin base tell light देखने को मिल जाती है, जिसकी visibility night के time पर बहुत ही अच्छी रहती है, और यह पूरा rear का bumper area है, fire body के साथ में आता है, जिसके उपर आपको river parking से से, dual points देखने को मिल जाएगे, reflectors देखने को मिल जाएगी, नीचे देखेंगे, तो यहाँ पर आपको stepning देखने को मिल जाएगी, तो यहाँ पर आपको boot space देखने को मिल जाएगा, वो 210 लिटर capacity के साथ में आता है, क्योंकि यहाँ पर dual cylinder technology यूज़ की गई है, जिसके से boot space जो फड़ा सा कम हो जाता, लेकिन फिर भी बहुत ही अच्छा कासा है, other comparison की कारों में अगर आप देखेंगे, तो boot space ना के बराबर होता है, लेकिन यहाँ पर अच्छा कासा है, यहाँ पर आप देखने है, dual cylinder technology यूज़ की गई है, तो ऐसा है पूरा boot space area, इसको मैं बंद कर देता हूँ, और बढ़ता हूँ other specifications की तरफ, आप लोगों को व्लॉग अच्छी लग रहे होगी, और वीडियो भी पसंद आ रहे होगी, तो पीज वीडियो को लाइक करेगा, second side profile की बात कर ले, तो ऐसा कुछ आपको second side profile देखने को मिलेगा, semi है, यहाँ पर आपको fuel tank area देखने को मिल जाता है, 60 लीटर की dual cylinder आते हैं, मतलब की 30-30 लीटर की 2 cylinder रहेंगे, और 37 लीटर की आपको fuel tank area देखने को मिल जाता हैगा, तो ऐसा रहा इस कार का चारो तरफ का profile area जो के मैं आपको दिखा दिया, एन अप चलते हैं इस कार के interior के तुरफ और देखते हैं, वहाँ पर क्या-क्या features देखने को मिल जाते हैं, open करते हैं, second row cabin के door को, तो ऐसा कुछ आपको पूरा door panel देखने को मिल जाएगा, dual tone finishing के साथ में आता हाई, hard fire plastic body यूज़ की गई, टेक्शिरेटर है, piano black finishing में door handles हैं, twitter grill हैं, लेकिन आपर टेटर यूज़ नहीं किया गया है, hand grapper, white finishing, tireo design के साथ में, roller है जिससे आप window को अब डाउन कर सकते हैं, manually, bottle loader पे folder के space, speaker grill मिल जाएगी, तो overall door panel ठीक है, base model में यूज़ किया गया है, and seats की बात के लिए, second row cabin की बात करें तो पूरा आपको dual tune fishing में देखने को मिल दाएगा, seats आपको black fabric capacity वाली देखने को मिलती है, बहुत ही soft and comfortable material यूज़ किया गया है, thigh support आप देख सकते हैं, अच्छा खासा है, ISO fix mounting seats, seat bells, backrest, fix वाली headrest है, वहाँ पर आप देखेंगे handgraper है, second row का भी पूरा door panel same है, leg space की बात करें तो अच्छा खासा leg space भी देखने को मिल दाएगा, comfortably passengers बैट जाएगे, कोई दिक्कत नहीं होगी पैरों को फैलाकर, यहाँ पर mobile door का space है, तो second row cabin भी overall बहुत ही अच्छा यूज़ किया गया पैसेंजर्स के लिए, तो इसको मैं बंद करता हूँ, और चलता हूँ इस कार के front में, बात के लेता हूँ front row cabin के बारे में, यह देख सकते हैं, door panel same ही यूज़ किया गया है, driver side वाला भी, white finishing, hard fire plastic body, hand graper, front के power windows आपको देखने को मिलते हैं इस फिरेंट में केवल, do handles, twitter grill, नीचे bottle or paper holder का space, amaryla holder का space, speaker grill टाइरो डिजाइन के साथ में, तो same door panel यूज़ किया गया है, and front row cabin के बाद के बाद करे तो वो कुछ ऐसा, आपको देखने को मिलेगा, same dual tone finishing में, seats भी आपको semi देखने को मिलते हैं, black fabric capacity वाली, बहुत ही soft and comfortable है, thigh support देख सकते हैं, अच्छा खासा है, side के boosters, backrest, use किया गया है, adjustment के साथ में headrest आते हैं, नीचे आपको यहाँ पर levers देखने को नहीं मिलते हैं, लेकिन आप decline कर सकते हैं इसको, यहाँ पर roller reference seat को आगे पिछे करने के लिए, यहाँ से fuel tank open करने का लिए बर है, तो एक बार मैं open करके आपको दिखा देता हूँ fuel tank, यहाँ पर आप देख सकते हैं, dual moves बने हैं, यह petrol का है, और यह CNG का, अगर यह खुला रहे गया, तो car start नहीं होगी, यह धान रखिएगा दोस्तों, क्योंकि यह safety wise यूज़ किया गया है, और यह 20 के साथ में update कर दिया गया है, यहाँ पर ABC paddles, mobile loader के space, CNG mode button, on, off करने के लिए, यहाँ पर आपको AC wear jack में को मिलते हैं, piano black finishing यूज़ की गई है, manual key का placement है, तो overall, यहाँ पर जो driver set का interior यूज़ किया गया, वो भी बहुत ही अच्छा यूज़ किया गया, लोगों को भी पसंद आता है, तो अफकार के अंदर लगाते हैं, चाबी एंड बैटते हैं, one by one करके front row cabin के सबी features को explore करते हैं, तो यह रहा, इस कार का dual tune finishing के साथ में आने वाला dashboard area, जो कि आगे मैं आपको दिखाऊंगा, शुरुबात करता हूँ steering wheel से, तो यहाँ पर आपको three spoke power steering wheel देखने को मिल दाएगी, बहुत अच्छे gripping के साथ में आती है, flat bottom area है, center में Tata का logo, airbag की badging है, यहाँ पर आपको horn देखने को मिलेंगे, और कोई buttons यूज नहीं किये गया है, इधर देखेंगे तो wiper के controls, इधर side में indicator headlight के controls, end up चेक लेते swing wheel को adjust करने के mounting है या नहीं, तो मैं lock करता हूँ, cable tilt का option आपको देखने को मिलेगा, यहाँ पर कुछ ऐसा center console देखने को मिलता है, यहाँ पर कोई भी infotainment सिस्टम नहीं लगा है, लेकिन आप accessories के तौर पर लगवा सकते हैं, dual AC events आपको देखने को मिल जाएंगे, piano black finishing के साथ में hazolet का switch है, नीचे आपको manual AC के पूरे controls देखने को मिल दाएंगे, यहाँ पर आपको वेडिटी पैट देखने को मिल दाएंगे, आपको digital instrument cluster देखने को मिल दाता है, जो कि on करके में एक बार आपको दिखा देता हूं, कुछ इस परकार का लुक देखने को मिलेगा, जूम कर देता हूं, इसी के अंदर आपको को सभी information देखने को मिल दाएंगी, जो आती है, modes आपको देखने को मिल रहे है, all and all जो भी functions है, check lights है, indicators है, वो सब कुछ आप देख सकते हैं, इसको अगर कस्टमाइज भी करना चाहते हैं, तो भी आप कर सकते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं, फ्यू लेवल लो दिखा रहा है, कि हम है, Odo है, Trip है, and all functions है, CNG, Ignations है, यहाँ पर mode का बटन है, इसको प्रस करके, कि आप, Trip A, Trip B, Odo, यह सब कुछ अपनी हिसाब से सेट कर सकते हैं, तो बहुत informative है, temperature भी आप देख रहे हैं, indicators की भी चकलेट्स, शो आप हो जाती है, तो ऐसा है पूरा instrument cluster, जो की बहुत अच्छा है, informative है, dashboard की बात करते हैं, तो dual tone finishing में आप देख रहे हैं, पूरा dashboard यूज़ किया गया है, वही हार्ट वार्ट प्रासी बॉड़ी के साथ में आता है, टेक्चुरेटेड है, wooden finishing है, यहाँ पर आपको वाइट टेक्च्च्छर देखने को मिलेक्टिक आयो रहे हैं, design के साथ में AC1 पर प्यानो भी लेक्ट निशेंगे, बिलेस पर आपको ट्विटेड ग्रिल देखने को मिलती है, जिसको आप आफ्टर मार्केट भी इंस्टॉल करवा सकते हैं, साथ ही साथ, ABSV, DBD, Heal Roller Seat जैसे features भी include कर दिये गा हैं, और अगर बात करते हैं, बच्चों के लिए तो यहाँ पर आपको ISOFIX mounting seats देखने को मिल जाती है, और उसके अलावा child locking system भी देखने को मिल जाता है, और Tata की जो build quality दोस्तो रहती है, वो एक number के रहती है, कोई डिकत नहीं होने वाली है, तो चलिए, कार को करते हैं बंद, और चलते हैं बाहर, बात कलेते हैं थोड़ी सी और detail में, So, overall दोस्तो, मैंने आपको को कार पूरी दिखा दी, and कार के जितने भी features से, वो सब कुछ बता दिया, जो भी था, price भी बता दिया, and I hope आपको को व्लोग अच्छी लगी होगी, और काज भी बहुत पसंद आई होगी, तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा, और आज का व् लोग उसे नेक्स्ट व्लोग में तबते के लिए टेक करें, बाई-बाई